सबका स्वागत है INVESTLEARN चैनल पे। मैं हूं आप सबका दोस्त सी ए शुभम। फ्रेंड, जैसा कि आप वीडियो पे देख रहे होंगे, स्क्रीन पे देख रहे होंगे, आज का हमारा वीडियो Yes Bank लिमिटेड के ऊपर होने वाला है। फ्रेंड्स, क्या है, आपने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा हो या नहीं कर रखा हो, ये एक ऐसा शेयर है जिसके बारे में सुनना सबको अच्छा लगता है। एक टाइम पे ये शेयर कंपनी बिल्कुल डूब गई थी, राणा जी ने, राणा कपूर जी ने इस कंपनी को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया था, बट अब ये कंपनी सर्वाइव हो गई है और काफ़ी अच्छे से चल रही है। काफ़ी अच्छी अच्छी इसके अंदर न्यूज़ आ रही है। इसके जो सीईओ हैं प्रशांत कुमार जी, जो एस बी आई सी एसोसिएटेड है, काफ़ी अच्छा ज़्यादा काम कर रहे हैं और इन्होंने एकदम से रिवाइव इस कंपनी को कर दिया है और इसके अंदर आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको देखने को मिल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो है, ये अपडेट हुआ है ट्वेंटी सितंबर नौ बज के एक मिनट पे और अभी टाइम क्या हो रहा है, नौ बज के चौबीस मिनट ट्वेंटी एट सितंबर को। Yes Bank की रेगुलेटरी मीटिंग हुई थी जिसके अंदर उन्होंने फ्रेंड एक इस कंपनी के अंदर क्या है, स्ट्रेस एनपीए तो है, बैंक के अंदर होता क्या है, एनपीए होता है, वो लोन देते हैं, लोन के पैसे आ जाते हैं तो कंपनी प्रॉफिट के अंदर होती है, विद इंटरेस्ट पैसे आ जाते हैं, तो अगर पैसे नहीं आते तो उनके एनपीएस बनाते हैं और वही उनका लॉस बन जाता है। सिंपल बिजनेस है, कॉम्प्लिकेटेड भी है, काम कॉम्प्लिकेटेड है, बिजनेस सिंपल है, समझना बहुत आसान है। तो प्राइवेट लेंडर Yes Bank ने अप्रूव किया है, जो इनके स्ट्रेस टेस्ट है, नाम के अंदर स्ट्रेस है, वो स्ट्रेस परेशान करने वाले, आपके दिमाग में बोझ डालने जो अड़तालीस हजार करोड़ के, फोर्टी एट थाउजेंड करोड़ के हैं, वो अपनी जो सरदर्दी है वो प्राइवेट इक्विटी जेसी फ्लावर्स को अपनी सरदर्दी हम देने जा रहे हैं। मतलब जैसे आप बोलते हैं ना, कहीं आप गए और आपने कोई मोटिवेशनल वीडियो देखी और आपने आपके सर में जो बोझ था वो आपने कहीं और रख दिया और आप खुश हो जाते हैं, आपका सर दर्द भी बंद हो जाता है। ऐसे ही Yes Bank का सर दर्द अब जेसी फ्लावर्स के ऊपर जा रहा है और Yes Bank उसी सर दर्द के अंदर नाइनटीन ट्वेंटी परसेंट का स्टेक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर ले रही हैं, वो अप्रूवल्स के तहत होता है, तो ऐसा उन्होंने बीएसई फाइलिंग में बोला है। तो Yes Bank के बोर्ड ने अप्रूव करा है कि वो जेसी फ्लावर जो विनर है स्विस चैलेंज प्रोसेस का, इनका स्विस चैलेंज प्रोसेस चल रहा था जिसके अंदर जो कंपनी हाईएस्ट बिड करेगी वही इनके एनपीएस को ले जाएगी। तो उसके अंदर जेसी फ्लावर एआरसी ने इनके 48,000 करोड़ के एसेट के स्ट्रेस एसेट के लिए बिड करा है और उनको अब वो मिल गया है। तो अब इन्होंने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो मीटिंग हुई है 20 तारीख को, अब उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि जेसी फ्लावर जो है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है वो विनर है स्विस चैलेंज प्रोसेस की और वही अब ले जाएगी। तो फ्रेंड्स, अब इन्होंने एग्रीमेंट्स वगैरह सब साइन वगैरह सब कुछ हो गया है। अब जेसी फ्लावर से पहले जो इनका नॉन परफॉर्मिंग पोर्टफोलियो है वो आरसिल ले रही थी। आरसिल कौन है? Consortium of Cerberus capital and asset reconstruction company. इन्होंने ग्यारह हज़ार वन एट्टी थ्री करोड़ का ले लिया था, बट इन्होंने अपनी जो विड्रॉ है डर गए, मतलब इन्होंने बिड बाद में ले ली कि यार हमसे हमारा बस का नहीं है, हमारा काम नहीं है। तो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को अभी one six seven seven crore around सत्रह सौ करोड़ रुपए भी साठ दिन के अंदर देने होंगे और उन्होंने कुछ पैसे अभी कंपनी को ऐसा टोकन मनी 15 बिलियन डॉलर अभी दे भी दिया है। और आगे बात करें तो जून एंड के अंदर Yes Bank के जो ग्रोस एनपीए वो 13.54 परसेंट थे as compare to last quarter 15.6 percent of last year. तो ये भी कब घटते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो thank you friend for watching this video till the end. Hope so आपको वीडियो और न्यूज़ काफ़ी अच्छी लगी हो। Thank you friend, bye bye.